अगर आपके पास वीवो का T3 ultra 5G है तो आज आपको बताएंगे इस फोन की अगर आपको करना है double tap setting तो कैसे कर सकते हैं। इस फोन की double tap setting को ऑन करने के लिए आपके फोन की जो सेटिंग रहेगी सबसे पहले इसको ओपन कीजिए और यहाँ से इस तरह से इसको स्क्रॉल कर लीजिए। स्क्रॉल करने पर आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी देखने को मिलता है, जिसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको स्मार्ट मोशन फीचर मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करके आपको स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ के लिए क्लिक करना है। अब आपको बहुत सारे फीचर यहाँ पे मिल जाते हैं, सभी के बारे में आपको बता दें तो रेस टू वेक वाले फीचर को अगर आप ओपन कर लोगे तो जैसे आपका फोन रखा हुआ है कुछ इस तरह से, अब जैसे आप फोन को पिकअप करोगे जो फोन का स्क्रीन है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। आप चाहें तो इस फीचर को यहाँ से ऑन करा सकते हैं। अगर आप चाहते हो double tap करके स्क्रीन आपका लॉक होना चाहिए तो आप इस फीचर को ऑन कीजिए। चाहते हो double tap करके स्क्रीन आपका यहाँ पे लॉक भी हो जाना चाहिए तो आप इस फीचर को ऑन कीजिए। तो आप इस तरह से स्क्रीन को लॉक कर सकते हो, इस तरह से स्क्रीन को ऑन भी कर सकते हो।